दोस्तों, जब भी हमारे सामने कोई डिजाइनिंग flooring आती है इस तरीका की, तो हमें एक चीज़ का सबसे बड़ा कन्फ्यूजन होता है कि जो इसमें जो ये छोटे-छोटे पट्टियाँ जो लगाई गई हैं, इनको हम किस तरीके से डिवाइड करें ताकि हमारी सारी टुकड़ियाँ एक ही नाप की आ जाएं। तो दोस्तों, इसको डिवाइड करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी एक मैथ के फार्मूले की, इसलिए वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना, क्योंकि मैं आज की इस वीडियो में सारी प्रोसेस आपको बताने वाला हूं कि कौन सा मैथ का वो फार्मूला है जिसके सहायता से हम हमारे हर टुकड़ी की नाप इक्वल लेकर के और जो हम लास्ट में जो टुकड़ी लगाएंगे वो भी हमारी उसी नाप की टुकड़ी आ जाए। तो दोस्तों, मैं हूं SP Singh और आप देख रहे हो Sp stone working. तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लास्ट में लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने तीन गोले कुछ इस प्रकार के बनाए हुए हैं। जो हमने सबसे बड़ा जो गोला बनाया है, सबसे पहले उसमें हम डिवाइड करके देखेंगे, उसके बाद में हम छोटे वाले गोले को डिवाइड करके देखेंगे। तो दोस्तों, जो सबसे बड़ा वाला हमारा गोला है उसकी हमने जो हमारी जो लंबाई वो एक डेमो के तरीके के हिसाब से हमने यहाँ पर छत्तीस इंची इसकी लंबाई रखी है। अब इसकी जो गोलाई की जो टोटल लंबाई है वो क्या निकल कर आएगी, ये चीज़ हमें सबसे पहले चाहिए। तो दोस्तों, इसके लिए हमें मैथ के इस सूत्र की ज़रूरत पड़ेगी। इसको बोलते हैं टू पाई are. Math का सूत्र है जो आपने काफ़ी आपकी क्लासेज में पढ़ा होगा, लेकिन आज यही सूत्र हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, इस सूत्र को कैसे यूज किया जाता है वो सारी प्रोसेस मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, इसका जो आप देख रहे हो टू का तो टू हो ही गया, बाकी जो हमारा बीच में पाई है उसको हम यूज में लेंगे तो बाईस बटे सात हमें रखना पड़ेगा। और दोस्तों, जो आर है, आर का मतलब हमारे जो गोले की जो लंबाई है वो हमें यहाँ पर सेंटर करके और डालनी होगी। तो दोस्तों, यहाँ पर छत्तीस इंच का सेंटर निकला है अठारह, तो इसको हम अठारह इंटू बाईस करेंगे तो इसकी जो संख्या बनेगी उसको फिर से हम इंटू टू से कर देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर इसकी जो संख्या निकल कर आई है वो है तीन सौ छियानवे। तीन सौ छियानवे को हम फिर से टू से इंटू कर देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि तीन सौ छियानवे इंटू टू करते हैं तो यहाँ पर जो हमारी संख्या निकल कर आई है वो है सात सौ और बानवे। दोस्तों, ये जो हमारी सात सौ बानवे जो हमारी संख्या है इसको हमें अब डिवाइड सात से करना होगा। जो बाईस बटा सात है उसमें जो नीचे सात है उसी से हमें इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कि सात एकम सात, इसके बाद में हमारे पास नौ का अंक बचा है तो वो नौ की संख्या हमने उतार ली है। इसमें फिर से हम भागा करेंगे तो फिर से सात एकम सात, यहाँ पर दो बच गया, उसके बाद में दो हमने और उतार लिया है तो सात तिया हो गया इक्कीस। इसके बाद दोस्तों एक बचा है हमारा। अब हमारा यहाँ पर भाग टूटता है तो यहाँ पर हम पॉइंट लगा करके और ज़ीरो उतार देंगे। ज़ीरो जब उतार लेंगे तो फिर से हमें इसको भाग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर फिर से एक बार भाग गया साथ में, फिर बच गया यहाँ पर तीन, फिर एक ज़ीरो और ले लेंगे। फिर हम इसमें भागा करेंगे तो सात चौके अट्ठाईस, यानी चार बार फिर से भागा जाएगा। फिर इसके बाद दो बच गया है। तो दोस्तों दो जो बचा है बाकी हम इसको आगे और भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन हमें सीमित संख्या दो तक ज़रूरी होता है बढ़ाना। तो दोस्तों इस गोले की जो टोटल लंबाई निकल कर आई है वो है 113 इंच दो सूत, एक सूत। यानी अगर हमारा पॉइंट के बाद में अगर 25 निकलता है तो हमारा दो सूत हो जाता है और 12 तक हमारा एक सूत आता है। तो दोस्तों इसकी जो टोटल लंबाई जो निकल कर आई है गोले की वो है 113 इंची और एक सूत। अब दोस्तों इसको हम डिवाइड कर सकते हैं। अब जैसे हम मान लीजिए हम या तो इसमें अगर 40 टुकड़े देना चाहते हैं तो हम इसको 40 से डिवाइड कर देंगे, ताकि जो भी हमारी पट्टी निकलेगी एक इंची की, डेढ़ इंची की या दो इंची की, वो सब ना क्या है कि बराबर नाप की निकलेगी, एकदम इक्वल नाप की। जब हम लास्ट तक एकदम लगाते हुए इसको ले जाएंगे तो जो हमारी जिस नाप में पट्टी आई है वही पट्टी हमारी एकदम फिक्स वहाँ तक बैठ जाएगी। तो दोस्तों इसको गणित के सूत्र के हिसाब से ये इसको वृत्त माना जाता है इस गोले को। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने आपको समझा दिया है। अगर आपके समझ में अगर नहीं आया है तो फिर से हम एक बार इधर जो हमने एक छोटा गोला और बनाया है बाईस का, उस बीस का, उसका भी हम समझा देंगे। तो दोस्तों हमें सबसे मेन ज़रूरत पड़ती है वो ये गणित का जो मैथ का ये जो फार्मूला है, ये हमें इस गोलाई को डिवाइड करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये फार्मूला हमारे लिए इसे डिवाइड करने के लिए है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस बार हम डिवाइड करेंगे इसको बीस में, बीस इंची वाला जो हमारा गोला है इसको भी हम एक बार आपको डिवाइड करके दिखा देते हैं, ताकि आपको इसमें अगर उसमें अगर आपको समझ में नहीं आई हो तो इस गोले में आप अच्छी तरीके से समझ सकते हो। तो दोस्तों वही चीज़ हमने फिर से यूज किया है, टू इंटू बाईस बटे सात इंटू उसका सेंटर जो हमने बीस इंची का सेंटर लिया है वो आ गया है दस। उसके बाद उसको दो सौ बीस को हमने टू से गुना कर दिया है तो यहाँ पर चार सौ चालीस संख्या हमारी निकल कर आई है। उसमें फिर भागा हमने सात से डायरेक्टली हम भागा दे देते हैं। तो दोस्तों इसकी जो लंबाई टोटल निकल कर आई है वो है बासठ पॉइंट पचासी, यानी सत्तासी पर जाकर हमारा सात सूत बन जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी जो इसकी टोटल लंबाई है वो है बासठ इंच और सात सूत। इस तरीके की दोस्तों इसकी लंबाई निकल कर इस गोले की हमारा आई है। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसको जितने भी हम टुकड़ा देना चाहेंगे उसको हम इससे डिवाइड कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर हमारे सामने मान लो हाफ गोलाई है तो उसको हम किस तरीके से यूज में करेंगे लेंगे तो उसका हम बता देते हैं। तो दोस्तों इसे हम व्यास कहते हैं गणित के हिसाब से। तो दोस्तों ये जो हमारी जो आधी निकली है इसको हम मान लेते हैं कि इसकी जो लंबाई है वो बीस ही है। तो दोस्तों इसकी जो टोटल लंबाई निकल कर आई है वो बासठ इंची सात सूत है। तो ये हमारा एक बटा दो कर हमें करना पड़ेगा। जब एक बटा दो कर देंगे हम तो इकतीस इंच और तीन सूत हमारी इसकी हाफ गोलाई की वो निकल कर लंबाई आ जाएगी। अगर हमारे सामने कोई इस तरीके की हाफ गोलाई है तो उसे भी हम यूज कर ले सकते हैं। तो दोस्तों तीसरी चीज़ जो हमारी इसमें है, इसको हम त्रिज्या बोलते हैं। अगर मान लो दोस्तों अगर हमारे सामने कहीं पे कोई छोटा कोना भी आ जाता है तो उसको हम किस तरीके से निकालेंगे, तो दोस्तों उसे भी निकालने का हमारा एक यही तरीका है, इसी सूत्र के द्वारा हम इसको निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इसका भी हमें जो हमारे व्रत की जो टोटल लंबाई निकल कर आई है उसी का हम एक एक बटा चार कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पंद्रह इंची और छः सूत इसकी निकल कर आई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है तो आप प्लीज़ मेरे लिए कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, सलामत रहो।